एक दफ़ा का जिक्र है कि एक गांव में एक धोबी रहता था, जिसने एक गधे, एक कुत्ते और एक मुर्गे को पाल रखा था। धोबी के साथ जब गधा घाट पर जाता तो कुत्ता भी उसके साथ जाता था। घाट पर पहुंचकर धोबी गधे को एक लंबी सी रस्सी से बांध देता था। कुत्ता गधे के करीब घास पर सो जाता था। एक दिन मुर्गे ने कुत्ते से कहा, तुम दोनों आपस में दोस्त हो, मगर मुझे अपना दोस्त नहीं समझते हो। कुत्ते ने जवाब दिया, तुम भी हमारे दोस्त हो, हम एक ही मकान में रहते हैं और हमारा मालिक भी एक है। मुर्गे ने कहा, तुम गधे के साथ बाहर जाते हो, मैं तमाम दिन घर के छोटे से सहन में घूमता रहता हूँ। मेरा दिल भी चाहता है कि तुम दोनों की तरह बाहर जाकर सैर करूँ और दुनिया की रौनक देखूँ। कुत्ते ने मुर्गे को समझाया, हर जानवर और हर इंसान का काम मुख्तलिफ होता है। गधा बोझ उठाता है, मैं तमाम रात जाग कर घर की रखवाली करता हूँ, लेकिन तुम तुम तो तमाम दिन सुकून से इधर उधर फिरते रहते हो। तुम्हें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि तुम्हें कोई काम नहीं करना पड़ता। मुर्गा कुत्ते की बातों से मुतमईन ना हुआ और बोला, कल मैं भी तुम्हारे साथ घाट पर जाऊंगा और फिर हम सब शाम को वापस घर आ जाएंगे। दूसरे दिन जब धोबी हस्बे मामूल गधे पर मैले कपड़े लाद कर चलने लगा तो कुत्ते के साथ मुर्गा भी चल पड़ा। धोबी को मालूम ना हो सका कि उसके पीछे आज मुर्गा भी उनके साथ घाट पर जा रहा है। घाट पर पहुंचकर हस्बे मामूल धोबी काम पर लग गया और गधे को एक लंबी सी रस्सी से बांध दिया। कुत्ता भी खामोशी से दरख्त के साए में लेट गया। मुर्गा टहलता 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 ज़रा दूर निकल गया। अचानक करीब ही घूमते हुए एक आवारा कुत्ते ने जब मुर्गे को देखा तो उसके मुंह में पानी भर आया। उस कुत्ते ने मुर्गे पर हमला कर दिया। मुर्गा चौकन्ना था, लिहाजा वो फौरन छलांग लगाकर एक दीवार पर चढ़ गया। धोबी के कुत्ते ने देखा कि कोई दूसरा कुत्ता उसके दोस्त मुर्गे को पकड़ना चाहता है तो उसने ज़ोर ज़ोर से भौंकना शुरू कर दिया। कुत्ते की आवाज़ सुनकर धोबी भागा भागा आया तो वो हैरान रह गया कि आज उनके साथ मुर्गा भी आ गया है। धोबी को बहुत गुस्सा आया। उसने मुर्गे को एक टोकरे में बंद कर दिया गुस्से से। घर आकर उसने अपनी बीवी को नसीहत की कि इस मुर्गे को दड़बे से ना निकलने देना। उस दिन के बाद मुर्गे की घर भर में फिरने की आज़ादी भी ख़त्म हो गई और मुर्गा तमाम दिन दड़बे में कैद रहता। आखिर एक दिन मुर्गे ने कुत्ते से कहा कि मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है, मैंने तुम्हारी बात पर अमल नहीं किया था, इसलिए मेरी आज़ादी ख़त्म हो गई है। अब तमाम दिन दड़बे में कैद रहता हूँ। कुत्ते ने मुर्गे को समझाया, जो भी दूसरों के काम को आसान और अपने काम को बोझ समझता है, वो हमेशा नाखुश रहता है। अपना काम निहायत दिल लगी और मेहनत से करना चाहिए। दूसरों के काम आसान और फ़ायदेमंद नज़र आते हैं, मगर कुदरत ने हर एक के काम अलग अलग मुकर्रर कर दिए हैं। मुर्गे ने कुत्ते का शुक्रिया अदा किया और अहद किया कि आइंदा वो अपने काम से ही काम रखेगा।